दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने भी अपने एम आई मोबाइल में किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करा है और अगर आप हाइड एप्लीकेशन को अनहाइड करना चाहते हो तो गाइस आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। तो इसके लिए सबसे पहले गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने अपने मोबाइल की स्क्रीन से यहाँ पर व्हाट्सएप एप्लीकेशन को हाइड कर लिया है। तो गाइस कुछ इस तरीके से अगर आप भी अपने मोबाइल से किसी भी एप्लीकेशन को अनहाइड करना चाहते हो तो इसके लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल की सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर आपको सिंपली ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप ऐप्स पर क्लिक करोगे इसके बाद आपको ऐप लॉक पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने जो भी ऐप लॉक सेट करा होगा तो यहाँ पर आपको उसका पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको जो है हिडन ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करना। और जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे, हिडन ऐप पर क्लिक करने के बाद आपने जिस भी एप्लीकेशन को हाइड करा है सिंपली गाइस यहाँ पर आपको एप्लीकेशन मिल जाएगी। तो सिंपली गाइस आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर व्हाट्सअप एप्लीकेशन को हाइड करा है, तो इसलिए मैं यहाँ पर व्हाट्सअप को अनहाइड करने के लिए सिंपली आपको इस ऑप्शन को डिसेबल करना है और इसको डिसेबल करते ही आपकी एप्लीकेशन जो है अनहाइड हो जाएगी। इसके बाद यहाँ से आपको बाहर आना है और गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर व्हाट्सअप एप्लीकेशन यहाँ पर जो है आ चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो व्हाट्सअप एप्लीकेशन फिर से मोबाइल की स्क्रीन पर यहाँ पर आ चुकी है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप अपने मोबाइल से किसी भी एप्लीकेशन को आप अनहाइड कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।